तो आये शुरू करते हैं, सबसे पहले मेरा जो normal convention है कि मैं कुछ ने कुछ बोलता हूँ, topic स्टार्ट करने से पहले, your network is your net worth, इसका क्या मतलब होगा? आप आपने ये कहावत तो सुनी होगी ना कि, you are the average of the best, five best friends you be with, तो ये भी पुछ ऐसे ही है, इस में मैं computer networks की बात कर रहा हूँ, यहां पर मैं आपके network की बात नहीं कर रहा हूँ, जो आप daily life में कर रहे हैं, आप जिससे बात कर रहे हैं, आपके जो दोस्त हैं, computer networks में आप ज किसी बिटापी company हो, उन सब में कोई ना कोई internal network होता है, और जो network company का backbone है, और उस network को बनाने के लिए बहुत सादा resources लगते हैं, devices लगते हैं, बहुत कुछ लगता है, और जो आप languages बगर है सीखते हैं, जो आप development करते हैं, जो websites बनाते हैं, वो भी कहीं ना कहीं network का ही आप अभी तो hosting कर वगार है, आप अभी तो host कर लोगे, लेगिन आगे चलगे कभी कुछ का server बनाऊगे, तो आपको network setup करना पड़ेगा, तो उन networks को कितना सब कुछ resource लगाने के बार, कोई अगर hack कर ले तो, कोई hack कर ले तो क्या मतलब हुआ, जो बहुत जादा data गया, तो जो importance है, वो पहले बताना जुरूरी है, कि इस चीज की importance क्या है, network security से क्या समझती हूँ, मतलब किस चीज से बचाना पड़ेगा, वाइरस को बनाता है, anti-virus company, सोच के देखो न, anti-virus company को अगर अपना business बढ़ाने है, तो क्या करेगी हो, यह होता है, तो जब security के बाद आती सिर्फ यह सोचो कि human mind कैसे काम करता है, जो भी problem को जड़ है, वो human सी है, फोई software नहीं है, software भी जो बनाया है, वो human नहीं बनाया है, हमने आपर बात किया था security principles के बारे में, तो जो parameters है, जिन parameters पर security की हुई है, उन सारे parameters के बारे में एक एकर के बात करते हैं, सबसे पहला जो काम मतले, personal होचाते, अच्छा, confidential और privacy के बारे में सुना होगा, privacy, पहला मक्षप्ण देट यह, अच्छा, confidentiality और privacy में ये difference है, privacy personnel होती है, confidential consists of a group of people, तो सबसे पहले, जो चीज जिसके लिए बनी है, सिर्फ उसी पेकस सोना चाहिए, दूसरों के ऊपर, मैं दूसरी लोग दो हमारे कर्माजिशन में बॉल नहीं है उनको ये चीज़ नहीं बिले चाहिए हमारी डेटा दूसरों से चुपी होनी चाहिए Integrity Integrity मतलब जो डेटा आप खेज रहे हो या जो डेटा आप रिसीब कर रहे हो सिर्फ वह ही रिसीब होनी चाहिए ABCD आपने बेजा उसके पास पहुचा ABFD क्या हुआ बीच में कुसे ने उठाया डेटा को चेंज कर दिया वापिस डाल दिया तो सकता है ना अशा तो ये Integrity है Data Should be intact Availability फिर से सिंपल साइक्जाम्पल Website डाउन रहती कभी-कभी कभी बहुत ज़्यादा लोग एक साथ दूप पढ़ते हैं Website पर तो डाउन हो जाती है Desserts के टाइम पे या MI का फ्लैश सिया 2 सेकंड नी लगते हुचा तो अब resources की बात करते हैं तो आपके network में चल रहा है जो database चल रहा है जो file बगर आपने host की हुई है वो सब available होनी चाहिए और उनको ही जो network pick authorized है यह availability यह तीन चीजे इन तीनों चीजों को पहले सा confidentiality फिर integrity अब availability इन तीनों को हमलों कभ़कभी CI, A, T, Triad भी बहुते हैं तो यह तीनों प्रिंसिपल सा security है network security है इन तीनों के उपर ही पूरी security defined है यह header angle data security एक अंदर का part है और यह तीनों चीजों से गूठीरा होगा यह ही फूरा security और इन तीनों चीजों में ही सारे जो concepts है भूआते हैं security तो चलो ठीक है इसके वह ने discuss कर लिया क्या होती है क्यूं जरूरी है कभी कभी सोचे आपके phone में कितने लोगे phone में अभी net चल रहा है आपके लोगे phone में चल रहा होगा हाथ की उठा रहे होगा तो mostly mostly लोगों के phone में आप data होगा या तो jio का net होगा अब भी आपके four minute चल रहा है, अब भी आपकी data जा रही है upload और ये internet पे, internet पे तो वो किसके पास जा रही है कि आप verify कर सकते हो, या जान सकते हो कि आप ISP के पास जा रही है, ISP क्या करता होगा आपकी data के चाहते अब वहीं चीए दिसक्रस करने माले हैं कि कौन कौन से अटैक्स हो सकते हैं और होते हैं एक्चॉल में मैंने जो वेब सेकुरडी में बताया था SQL injection, cross-satscripting ये वेबसाइट की बात की जिए अब वेबसाइट से अलग भी अटैक्स होते हैं नेटवर्क्स पी और उससे जादा अटैक्स होते हैं कोई भी application बनाओ या कोई भी software या website बनाओ बना के छोड़ मत दो testing एक बहुत बड़ा issue होता है हर website में जब भी publicly available कोई resource बना रहे हो ना तो बिना testing के कभी deploy मत करना और जो हो सकता है हम हमें पर डिसकस करने वाला हूँ जिस तरीके से networking काम करती है ना उसी तरीके से उसकी weakness भी डवलप हूँ the way the networking works is actually its own weakness कैसे networking पढ़ा है आता है किसी को थोड़ा बहुत networking आता है नहीं आता है तो अच्छी बात है अभी पता चल जाएगा बहले टाक में अटेक्स है पैसिव अटेक्स पैसिव अटेक्स पैसिव मतला आप डिरेक्ली इंवाल नहीं हो रहे हो पार्टीज के बीच में एक sender है एक receiver है दोनों communicate कर रहे हैं लेकिन मैं अगर चाहता हूँ कि मैं दोनों की communication सुन सकूँ तो उनको पता नहीं चलेगा बिना detect हुए किसी की communication सुनना इस काल पैसिव अटेक्स और वो कैसे होता है Alice और Bob के example बहुत famous है Alice है sender है और एक Bob है ठीक है एक Alice है और एक Bob है दोनों communicate कर रहे हैं plain text मतलब बिना किसी encryption के communicate कर रहे हैं direct communication हो रहा Alice और Bob दोनों से अब तीसरा बंदा आया Tom यह क्या है यह उसी network का part बन गया है यह जैसे दैसे उस network में घुज गया है अब यह क्या कर रहा है कि इन दोनों के बीज में जो communication हो रही है वो किस form में होगी अगर आपने इदम नीचे physical level पे जाएं तो क्या share हो रहा है दोनों के बीच में मैं ऐसे तो share हो रहा है किस form में share हो रहा है इतना नीचे मचा बिट्स नीचे थोड़ा सा उपर बिट्स के उपर क्या होते है अच्छा दोनों के बीच में packet share हो रहे है यह तो समय सकते हो packets के form में travel होती है data internet पे सब लोग language सीख रहे हो packet तो पता होना चीए अब मैं क्या करूंगा इन दोनों के बीच में जो packet share हो रहा है इनको मैं capture करूंगा मतलब मैं इनको चुराऊंगा नहीं यहां मैं जो capture कर रहा हूं वो तो वैसे वैसी जा रहा है लेकिन मैं बस देख रहा हूं कि क्या जा रहा है और मैं सब कुछ देख रहा हूं अब अब एंक्रिप्टेड नहीं है तो में को सब कुछ पता चल जाए यह क्या बेजरी इसको यह भी क्या वे जर्वे को सब पता चाहिए और इन दोनों को कुछ पता नहीं चलिएगा कि मैं कर रहा हूं इसी दिए पैसिव है मैं actively involved नहीं हूँ, involved होता है तो इनों पकड़ लेते हैं लेकिन वायरस्वर का नाम सुनां, वायरस्वर सही होता है और यसे कुछ और अबी software's नैंशे म कर सकते हैं तो सुंसुं के बताते हैं कि कहां कहां हुई है, तो sniffing का मतलब भी होता है, मैं भी sniffing कर रहा हूँ, read कर रहा हूँ अब दूसरे टाप के attacks होते है active attacks, actual में मैं उन्हों की communication को intercept कर रहा हूँ, मतलब चुरा रहा हूँ जो लोग share कर रहा है, मैं पीस में पकड़ ले रहा हूँ, अब मैं उनके साथ क्या करता हूँ, यह मेरे उपर है पहले communication कैसी थी, Alice to Bob direct communication था, अब क्या हूँ रहा है, Alice Bob को भेजना चाती है, भेज किसको रही है, Tom को यह होता है actual में, उसका intention नहीं है कि मैं Tom को भेजू, लेकिन वो जा Tom के पास रहा हूँ तो यहां से connection बन गया Tom के पास, आप Tom के पास message आगया है, वो कुछ भी कर सकता है, चाहे वो drop कर दे, Tom तक, Bob तक जानी रहा दे या Bob को भेज दे, मतलब कुछ कुछ पुल्टा सीदा करके भेज दे अगर इस case में मैं example लेके बता हूँ, तो Alice अगर high भेज दी है तो में यह जो Tom है, इसको modify करके पाई भेज देगा, हो सकता है पहली, सबसे पहले जो दिमाब में आता है network security में यही अटाक होता है, man in the middle attack, और यही साथ कुछ स्टार्ट होता है, यह जो था हम हरे पास, यही था, बीच में Tom है, इसको क्या गोलेंगे हम? man in the middle है, यह woman in the middle भी हो सकती थी, जबर नहीं कि man है, ऐसी काओ करता है, अब, user और website के बीच में, मैं अगर google.com मान लेते, google.com मैं अगर visit करना चाहता हूँ, तो मैं directly उसका URL टाइप करूँगा, और connection जाएगा google के पास, लेकिन मेरे network पे कोई और आ जाता है, तो हो सकता है कि जो मेरा packet है, जो मेरे request है उसके पास जाए, Google.com की request उसके पास जाए, तो ये नया connection बन जाएगा, बीच में कोई आ गया थे, ये मेरे को पता चल सकता है, अगर बीच में कोई आ रहा है, तो मेरे को पता चल सकता है, तो मैंने नबडिल ऐसी काम करता है, काम तो ऐसे करता है, लेकिन कैसे होता है ये सब, अब बीच में कोई आदमी कैसे आता है, कोई तीसरा कैसे आता है बीच में, क्यों आता है, ये सब, ये जो technical चीज है, इस से आता है, ARP, ARP poisoning, ARP का खुल फर्म पता है किसी को, address resolution protocol, ये network protocol है, सिंपल सा समझ लो, ये क्या करता है, ये IP address को, MAC address से link करता है, मतलब map करता है, अब networking में हमारे पास एक principle ये है, कि हमको अगर किसी device पर अपना data बेजना है, तो अपको उसका MAC address चाहिए, हम लोग IP address से किसी को data नहीं बेच सकते, ठीक है, तो अगर मेरे पास google.com की IP है, तो मैं IP बता हूँगा packet में, लेकिर मेरे को, अगर उसके तरफ एजना है packet, तो मेरे को MAC address चाहिए, कौन सी device का जो मेरे आगे है, तो actual में तो communication, जो transfer होता है, वो MAC address से ही होता है, अब ARP जो protocol है, यह IP address को MAC से link करता है, अब poisoning मतलब हम इस protocol का फायदाउट आ रहे हैं, इसमें हम क्या करते हैं, हम लोग network में correct है, 10 device है मेरे पास, तो अगर मेरे पास एक device का IP address है, तो मैं network में पूछूँगा कि किसके पास इस IP address के corresponding MAC address है, तो हाँ device का IP address होता है, और एक MAC address हो अगर मैं बोलता हूँ किसी device को कि ले मेरा जो IP address है, तो मैं पूरे network में शेयर करूँगा, बता भाई इस IP address के corresponding MAC address किसका है, तो प्रोटकास्ट करूँगा है, और जिसका हो का हो मुझे वापस reply करेगा, समझ है, अब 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 अटाकल क्या करता है, इसमें एक दिक्कत कि यह क्या करता है, यह कोई भी packet accept कर लेता है, अगर मैं बोलता हूँ किसी device को कि ले मेरा जो IP address है, उसके corresponding यह MAC address है, तो रख ले, तो रख लेगा, वो accept कर लेगा, तो इससे क्या होता है, मैं किसी और IP address के लिए अपना MAC address लिंक कर सकता हूँ, किसी भी IP के लिए, कुछ ऐसा यह, यह ऐसा काम करता है, यह एक IP address है, मैं पास 10.0.0.2, उसका मेरे को MAC address चाहिए, उस device का, तो मैं network में पूरे एक devices को फिल जूँगा यह सब, और जिसका होगा, वो आपस reply करेगा मेरे को, यह 10.0.0.2 वाला, जो computer है, यह मेरे को अपना MAC address दे देगा, यह ARP का प्रोटकॉ आपके घर में router लगा होगा, तो आपको पता होगा कि जो भी communication होता है, वो router के थुरू होता है, इतना तो पता है सबको, तो अगर मैं beach में आगे हो, मैं beach में आगे हो, तो मैं system को क्या बता हूँगा, कि जो router का IP address है, router का IP address है, उसका MAC address मेरा है, मतलब अगर मेरे को router को भेज होगा कि इस system का IP address है, उसका MAC address मेरा है, तो router को लगेगा कि जो system है वो मैं हूँ, और system को लगेगा जो router है वो मैं हूँ, तो communication बीक से हो जाएगा, उसको पेजना है router को, वो भेज़ देगा मिर को, और router को भेजना है system को, भेज देगा मिर को, समझ आ रहा है, डाउट है तो चलो, मैंने क्या किया, router का जो IP address था, उसको मैंने अपनी MAC address से लिक कर दिया, तो जो भी request router को जाने के लिए होगी, वो मेरे पास आएगी, और इस system का जो IP address मैंने बताया, और मैंने उसको अपनी MAC के साथ लिक कर दिया, तो जो system के लिए packet होगा, वो मेरे पास आएगा, दोनों तरफ से packet मेरे पास आ रहे है, तो क्या हो रहा है, ये भी मेरे को बेज रहा है, और ये भी मेरे को बेज रहा है, तो अगर मैं यहां से क consequence है, वो ये सारा है, DNS poisoning या spoofing भी बोल सकते है, DNS के बार में पता है किसी हो, सबको पता होगा, क्या करता है, नाम करन करता है, क्या करता है, IP address को नाम करन करता है, क्या देता है, IP address किसका, तो जो भी योलेट आप कुरते हो, सबस्पल रिक्वर्स जेनल सर्फर पर जाती है, और उसका IP मिलता है, तब ही हम लोग उस सर्फर पर रिक्वर्स कर सकते हैं, इसमें भी एक कमी है, अगर मैं मैं इंदा मेंडेल अटेक कर र जो डेवाइस है, उसको एक URL के corresponding IP address चाहिए, माल लेते हैं, Facebook उसने टाइप लिया, Facebook.com टाइप लिया, और वो DNS सर्फर पर रिक्वर्स बेज़ रहा है कि Facebook.com के corresponding मेरे को उसकी IP address चाहिए, मैं पीच पे बैठाऊं, रिक्वर्स मेरे पास आएगी, अब मैं क्या किया, मैं बीच में बैठाऊं, रिक्वेस्ट मेरे पास आएगी, Facebook.com किसी ने रिक्वेस्ट किया, रिक्वेस्ट है मेरे पास, मैं क्या करूंगा, मैं अपने मर्ची से कोई भी IP address उसको दे सकता हूँ, मैं खुड DNS server बन गया, वर्किंग समझ में आख किसको DNS server का, ऐसे होता है, क्लाइट क्या कर रहा है, ये रिक्वेस्ट कर रहा है, ये रिक्वेस्ट के बारे में DNS server को, मैं बीच में बैठाऊं, मैंने इंफेक्ट कर दिया DNS server को, ये मैं हूँ, ये DNS server को control कर रहा है, अब facebook.com की जो IP होगी, वो नहीं मिलेगी मेरे मटी से मैं जो भी IP देना चाहता हूँ, वो मैं दे सकता हूँ, ले facebook.com की IP मेरी laptop किये चल, तो खुलेगा क्या, क्या खुलेगा, मैं जो चाहता हूँ, हो खुलेगा, facebook.com टाइब करोगे, मेरी website खुलेगी, तो ये ऐसा attack है, जाना था उसको यहाँ पे, real website पे, वो redirect हो रहा है, यहाँ पर, fake website पर, इस case में, यह लग तो आपसे ही tag करोगे, लेकिन जो page कुलेगा, वो मेरा facebook का phishing page भी हो सकता है, हो सकता है, इस case में, पता नहीं चाहता, क्योंकि आपने URL से tag किया है, रिडरेक्ट हो रहे हो, तो कुछ डाल भी दोगे उसमें, वो फिर, man in the middle attack समल लाया किसी को, मलब सम, आया ना, चलो हाथ हो रहे हो, सकेंड टापक अटाक है, denial of service, denial of service, यह एक availability attack है, इसमें क्या होता है, कि वही चीज, availability, अगर मेरेको किसी system को डाउन करना है, तो मैं, यह चीज करूंगा, यह क्यों करूंगा, यह ऐसे होता है, target को, बहुत सारे request एक साथ बेशते जाते हैं, बहुत सारी, 10,000, 20,000, 1,00, 1,00, 1,00 में, जतना powerful PC है आपका, उतना जादा effective हो गाई है, इंटेंशनली मेरेको system को डाउन करना है, तो मैं डॉस अटेक करूंगा, करेंगोई website नहीं भी खुलती है, कोई website तो समदल यह नहीं है, कि genuinely बहुत सरह users उसको डाउन कर रहे हैं, कोई एक बंदा अभी उसको डाउन कर सकता है, यह उसका modified version है, distributed denial of service, इसमें क्या करता है attacker, बहुत सारे PC को अपने वर्ष में कर लेगा, बहुत सारे PC को कर लेगा, बहुत सारे PC को hack कर लेगा, और फिर उन सारे PC से, लगातार वही चीस करेगा, जो वो एक PC से कर रहा था, यह distributed है, यह बहुत सारे PC से एक साथ कर रहा है, तो इससे क्या होगा, यह और ज़्यादा का तन आगा है, यह victim आगे बहुत ज़्यादा resources भी यूज कर रहा है, RAM भी उसकर रहा है, तो ultimately वो डाउन हो गई होगा, तो आपके पास जितना अच्छा PC होगा, जितने सारे PC होगे तो यह उतने सारे PC से आप Amazon credit card को भी डाउन कर सकते हो, तो क्या होगा, आप भी multi server बन सकते हो, तो सारे server बन सकते हो, हाँ, लिमिटलेस, everything is limitless, eavesdropping, यह तीसरे type card आए, इसका मतलाब यह होता है कि वाई चीज, सुनना, जो passive attack थाना हो यह है, सिर्फ सुनना, देवाल के जो serials पे दिखाते नहीं है, आट यहां लोग सुनते रेती हैं, वैसी उसी type card आगे है, password-based attacks, password आपको पता कर रहा है किसी का तो पहुंत सा method लगाओगे, क्या करोगे, और क्या कर सकते हो, कोई भी, DNS पासफ़र्ट का में लगाओगे, हाँ हो सकता है, phishing हो सकता है, यह तीन तरीके हैं technically जिससे हम करते थे, अभी नहीं कर सकते, क्योंकि अभी जो website से वो लिविट कर देती है, लॉग इंटैंप्स को, तो इसलिए brute force काम नहीं करता, सबसे पहला method है brute force, brute force कुछ भी टैप करो, जो मन में आइ टैप करो, देखते जाओ, एक second में बहुत सारी combination ट्राय करो, meaningless combination ट्राय करो, जितने random हो सका उत्ता ज्यादा सही है, तो यह brute force होता है, जितना जादा हो चके, कभी भी हिट कर जाए, तो आपके लिए फायता है, और बहुत ज्यादा पॉर्फुल PC चाहिए इसके लिए, रिसोर्सस बहुत ज्यादा चाहिए, क्योंकि एक second में बहुत बाट आए गारना है, तो आपके PC के परफॉर्मेंस पिट्पेंट में रहेगा, करने नहीं बहुत रहा हूं, बस बता रहा हूं कि यह ऐसा होता है, दूसरे टक का अटाइक है dictionary base, dictionary file, एक file है मेरे पास, एक file में मैंने बहुत साहे password store करके रखे हुए, जो लगता है मेरे को, कि यह password हो सकते हैं, इस user नहीं यह password रख सकता है, तो मैं उसी के according एक file बनाऊंगा, और उस file से लगाता है मैं request करूँगा, यह भी performance based है, जितने ज्यादा मेरे पास passwords होने होते ज्यादा मेरे contents लगेंगे, तो यह target specific होता है, इसकी जो success rate हो ज्यादा होती है, और उसमें time बहुत जदा लगता है brute force में, अब सब कुछ tag कर रहे हो, इसमें time कम लगना है, और सबसे कम time लगता है, rainbow tables, अब rainbow tables के समझने के लिए आपको hashes के बार में समझना पने है, hashing पता है किसी को, hashing क्या होती है, data structure वाली नहीं, cryptography वाली hashing, hashing का simple मतब यह कि कोई भी input string है, कोई भी word है, हजार दोजार शब्द का, उसको मैं एक fixed string में connect करता हूँ, उसको hash होते हैं, कोई भी function लगाके एक fixed output में connect करता हैं, तो यह क्या होता है, हम लोग generally जब भी password store करते हैं ना website में, तो हम लोग hash करके store करते हैं, हम लोग उसका hash निकालते हैं पहले और फिर store करते हैं उसको, तो उसके लिए मेरे को एक बहुत बड़ी file लेनी पड़ेगी, मैं यहां पर attempts कम करने के कोशिश कर रहा हूँ, यहां पर मेरे को क्या करना है, मैं बहुत बड़ी file लूँगा, मैं बहुत सारे strings करूँगा, वैसी जैसे जो रिष्टरी में किया थुम्हें, लेकिन इस case में मैं सब के hash निकालके store कर जूँगा, तो जब database में store हो रहा है, तो वो hash store हो रहा है, अब मैं यहां पर hash निकालके अपनी password file मना रहा हूँ, तो दोनों को मैं जब compare करूँगा, तो यह brute force हो गया, यह भी brute force का modified version है, तो मैं hashes को compare कर रहा हूँ यहां कर रहा हूँ, original string को compare नहीं कर रहा हूँ, यहां पर मेरे, जो भी hash compute करने के जो भी overhead है, जो भी में को time लग रहा है, वो पहले लग जा रहा है, पाफ़ट crack time में seconds में crack हो सकता है, तो मैं hash crack कर रहा हूँ यहां कर, hash को reverse भी कर सकते हैं, crack कर सकते हैं, तो गौज ज़दा fast होता है, सबसे ज़दा fast होता है, लेकि इस advantage ही है, कि बहुत बड़ी file होती है, TB इसमें file होती है, TB मतलब? यह सब ने answer होती है, अब, सबसे खतरनाक जो attack हो सकता है, किसी भी network पे या किसी भी organization में, या कहीं भी दुनिया में, वो यह ही है, और यही सबसे ज़दा होता है, social engineering, इसका मतलब कोई बड़ा सकता है, आवाज आ रही है कि नहीं मेरे सब को, तो इसका मतलब कोई बड़ा सकता है, मेरे को बताना है आपस में नहीं, social engineering, engineering कर रहे होना सब, तो जब लोगों पे कि माँ कोई ट्रिक के जाता है न, बस समाझ लोग यह है, fishing, fishing तो जानते हो कि fishing क्या होता है, fishing जानते है न सब, social engineering क्या, अभी भी नहीं, तो वही manage होता है, कि लोगों के दिमाग को ट्रिक किया जाता है जो, आज कल, जितने spot बंते जा रहे है न, उतने बेवफू भी बंते जा रहे हैं, अभी तग इसका कोई तोड नहीं निकला है, यहां पर मैं बात कर रहा हूं कि, अभी नेट्वक में किता भी टेक्निकली आप शिक्यूर रह जाओ, लगिन जो भी आपने security के measures लगाय हैं, आपने resources लगाय है, आपने सारे input को फेटर कर दिया है, नेट्वट में firewall लगा दिया है, सब कुछ कर लिए हैं लिकिन उसके बाद भी आप इस्टिस को प्रेवेंट नहीं कर सकते हैं आपके रेपर सटप कौन कर रहा है इंसान ही कर रहे हैं तो जब तक इंसान स्मार्ट नहीं होगा तब तक कुछ नहीं हो सकता इसका भी कोई क्योन नहीं है सान को स्मार्ट कैसे कर सकते हैं, नहीं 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 कर सकते हैं,